नमस्वार दोसों आप शबी का बहुत भहुत श्वगते दोसों इस दिनिया शें हटाना चाहता है यह एक इंशान दोसों शमे रहतें आप इन से शमल जाएए परना दोसों कही न कहीं यह आपकी जीवन को पूरी तरह तबाह कर देगा जे दोसों पिछले तीन महिनों शे आपकी जुनकाल में इस ने आपको चार बड़े धोखा दिया है दोसों याद किजिए कि वह चार बड़े धोखे कौन शे हैं एक में तो आपकी जान भी जाशकती थी लेकिन दोसों आप अपनी होश्यारी और अपनी बुद्धि मताशे बच गए लेकिन दोसों आने वाले कुछी शमे में या इंशान आपकी जुनकाल में बहुती बड़ा धमाका करेगा उशे पहले दोसों हो जाएए शावधान और आज के इस वीडियो को आप पिल्कुल ही मिशना करें दोसों शुरूश लेकर अंदर तक जरूर देखेगा अगर आपने जीवन की बलाई चाहते हैं अपने जान की बलाई चाहते हैं कि दोस्तों यह इंशान बहुत ही खतरनाक है जो दुश्मन है आपके आशपास के ही है दोस्तों यह आपको इस दुनिए शे हटाने पर तुला है तो इनके पीचे की वज़ा क्या है आकिर यह वक्ति कौन है और यह यह शा क्यों कर रहा है शब्धै जनकारियां इस वीडियो में हैं शादे दोस्तों आप इनसे कैसे बस सकते हैं केश्य आप इंसे चुटकारा पाशकते हैं और अपने जुनकाल में इस वेक्टी को दोबारा नहीं आने के लिए कौन सी उपायों को भी कर सकते हैं दोस्तों सभी जनकारियां पूरी तरह गरहों पर निर्मित हैं जो की आप शबी के जुनकाल के लिए बहुत देखिएगा उश्य पहले दोस्तों जो भी भगवान शनीदेव के सच्चे भक्त वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा आशा लाइक जरू करें और कमेंट बोक्ष में सच्चे मन से जय शनीदेव लिग दें भगवान शनीदेव आप शभी के माने शोचा कल मेरा बेटा मेले में जाएगा उसके पास दस रुपे तो हो ये शोच कर माने खेतों में काम करके श्राम तक पेशे ले आई बेटा इसकूल आकर बोला खाना खाकर जल्दी से सो जाता हूँ कल मेले में जाना है शुबा मा से बोला मैं नहने जाता हूँ नस्ता तयार रखना माने रोटी बनाई दूद अभी चूले पर था माने देखा बरतन पकड़ने के लिए कुछ नहीं है उसने गर्म पतीला हाथ से उठा लिया मा का हाथ जल गया बेटे ने गर्दन जुका कर दूद रोटी खाई और मेले में चला गया शाम को घर आया तो माने पूछा कि मेले में क्या क्या देखा दश रुपे का कुछ खाया की नहीं बेटा बोला मा आखें बंद कर तेरे लिए कुछ लाया हूँ माने आखें बंद की तो बेटे ने उसके हाथों में गर्म बरतन उठाने के लिए लाई श्वर्ग है कभी भी उशेद दुखी मत करना शब कुछ मिल जाता है पर मा दोबारा नहीं मिलता जया दोसों तो दोसों अगर आपको इन पर यकीन वाह हो या कहा निसे आपको कुछ शीख मिली हो तो दोसों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स मिलिक दें जय माता दी माता राने का शिर्वाद आप शिर्वी को प्राप्त होगा तो आई दोसों से के शाथ बात करते हैं कि यह एक इंशान आकिर कौन है जो कि आपको इस दुनिया शे हटाना चाहता है जो कि आपके पीछे हांथ दोकर पड़ा हुआ है तो चली दोसों कि दोसों चोर को खाशी और शंत को दाशी मुशिवत में ढाल देती है प्यार देने शे बेटा विगड़े भेट देने शे नारी लोब देने शे नोकर विगड़े धोका देने शे यारी जिया दोसों गुन मिले तो गुरु बनाओ चित मिले तो चेला मन मिले तो मित्र बन परिवार के शाथ बातों को शेयर करते हैं जो भी आपने जुनकाल में चाहते हैं लेकिन दोसों इनके शाति-शात लोगी आपके शगेशमन्दी हैं जो भी आपके पास जाते हैं जो भी आपके दिल के करीब हैं दोसों आप भी उन्षे अपने जीवन की जो भी बाते हैं जो आने वाली क्रेकलाप हैं उन्षभी की जो गुप्ट बाते हैं अपने जुनकाल में आने वाले जुजनाओं के बारे में शभी को बता देते हैं तो दोसों हम आप शभी को बता दे कि यह आपकी गलती है और इन् में परकार की मिंशान हैं मैं देरे देरे आपके शाथ रहकर उनका देखने का नजर्या बदल जाता है और दोस्ण से भाहनु चिश करने का प्र्यास करते हैं तो आप इन बातों को शमेशा में पर नज veterinary करते लोग आए हैं तो दोशंदों दो दोस्तों दोका देने के बाद आप से मिलने में आपके शामने बशने कि कार भी वो लोग करती हैं और दोस्वों फिर आप अपने दिल को उनके आगे हार बेटते हैं तो दोस्वों ये आपकी शब से बड़ी गलती है दोस्वों भगवान श्री किस्न कहते हैं कि किसि भी इन्सान को एक बार माप करकर अच्छा इन्सान बन जा हूँ लेकिन दोस्तों दोबारा उन पर विश्वास करना जीवन की शब से बड़ी गलती होगी क्यों दोस्तों जो इंसान जे साथ था वह वेशा ही रहेगा आप उन पर बिल्कुल ही यकिना करें तो दोस्तों आपको अपने जोनकाल में इन बातों का याद रखना है कि जो भी इंस दोस्तों आप उनको अपने जोनकाल में निकाल सकते हैं और दोस्तों यहीं ऐसे लोग होते हैं जो दोस्तों आपके शाथ रहकर आपके ऊपर चल करते हैं आपके जोनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है इसके उपराने दोस्तों आपके लिए आपके जुनकाल में एक और यशी बात है जो कि आपके लिए शटिक है कि दोस्तों कोई भी इशान जब आपके बातों का ध्यान लगना है जब भी कोई इंसान अपने दुख लेकर आपके पास आजाते हैं तो दोस्तों उन्हें ना करने की हिमत आपके अंदर न रहते हैं और फिर दोस्तों सब उनको पैसे देते हैं तो फिर घु संब आप लोगहीं दहसं है से बातों पर बहुत आंचा है सब वे educación पूरी करती है किसी को पेशे देते हैं 현 how much कुछ गलत कारी करते हैं तो दोस्तों आपको इन बातों का भी ध्यान रखना है कि अपने जुनकाल में कोई भी करीबी लोगों शेप पेशे की लेंदेन बिल्कुल भी नहीं करनी है जो जहां तक हो शेगे आप शमय उन्हें दिर्शकते हैं यह आपके लिए बहुत ही चलकर वह गलती विशार रूप धारण करके आपकी जुनकाल में कई परकार के शमयाओं का कारण बनते हैं जह दोस्तों और यहीं लोग आगे चलकर आप शवी की जुनकाल में टोटके भी करवाते हैं भूद भी चोड़ते हैं बहुत परकार की जो इनके उपर होशक्ती है करने लगते हैं तो दोस्तों आपको अपनी जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है तो यह दोस्तों बिस्तिकी इशार बात करते हैं कि केशियों आप इनको अपनी जुनकाल से निकाल सकते हैं तो दोस्तों सबसे पिल आपको बता दें कि आपकी जुनकाल में जो भी श जिदना होश चे उन्य दो स्कम्त फ्रॉसरों और ने कर kung कर ना कम होगा दोस्तोंASE आपका अकर्षण किसी और की तरफ बढ़ेगा इस परकार दोस्तों आपSThem जोनकाल में अच्रे में प्राप्त होगा तो दोस्तों अगर आपको इन बातों में सचालेगी हो तो दोस्तों वीडियो में कमेंट करके जरूर बताईएगा कि दोस्तों हम आप शबी की कमेंट पढ़ते रहते हैं